नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिया स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल में, जिसका नाम है priya top kichan. तो आज मैं आपके साथ मैगी की रेसिपी लेके आई हूँ। तो देखिए, यहाँ पे मैंने मैगी ले लिया है। यहाँ मैंने चार पैकेट मैगी लिया है और इसे मैंने खोल लिया है और मसाले को भी अलग कर लिया है। तो ये मैगी वाला मसाला है। यहाँ मैंने मटर लिया है और ये है टमाटर और यहाँ पे मैंने दो प्याज लिया है जिसे बारीक कट कर लिया है, धनिया के पत्ते, हरी मिर्च, लहसुन और नमक और हल्दी पाउडर। तो चलिए चलते हैं मैगी बनाने के प्रोसेस में। तो मैंने अपने यहाँ पैन को बैठा लिया है गरम होने के लिए। अब ये गरम हो गए हैं। मैं इसमें दो बड़े चम्मच ऑयल को ऐड कर रही हूँ। तो देखिए, जो तेल है वो गरम हो चुके हैं। अब मैं इसमें जीरा को ऐड करूँगी। तो यहाँ पे मैंने आधे चम्मच जीरा लिया है, तो इसे क्रैकर होने देते हैं। तो जीरा जैसे ही क्रैकर हो जाएगी, मैं इसमें प्याज को ऐड कर दूँगी। अब इसे हल्का गुलाबी होने तक भून लेते हैं। तो मैं यहीं पे हरी मिर्च को भी ऐड कर दे रही हूँ ताकि यह प्याज के साथ भी भुन जाए। हरी मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं, अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो कम भी डाल सकते हैं। और मैंने लहसुन को भी इसमें डाल दिया है। तो इसे मैं गुलाबी होने तक भून लेती हूँ। देखिए, प्याज के जो कलर है वो चेंज हो चुके हैं। अब मैं इसमें मटर को ऐड कर दे रही हूँ ताकि मटर जो है वो जल्दी से गल जाए, क्योंकि मटर गलने में थोड़े टाइम लगते हैं। तो इसे उलट पुलट कर चलाते हुए दो मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसमें टमाटर को ऐड कर रही हूँ। तो टमाटर को इसमें ऐड कर देती हूँ और इसे चला देते हैं। तो टमाटर को सॉफ्ट होने तक छोड़ देते हैं। अब देखिए, यहाँ पे मैंने जो मसाला को लिया था, maggi masala, उसे एक बाउल में निकाल लिया है और इसमें पानी डालकर इसका एक पेस्ट बना लेती हूँ और साथ ही साथ इसमें हल्दी पाउडर को भी ऐड कर दे रही हूँ। तो देखिए, मैं इसे मिला लेती हूँ ताकि इसमें लम्स ना रहे। तो मैंने मसाला को बना लिया है। अब मैं इसी में मसाला को ऐड कर देती हूँ। तो मैं यहाँ पे लाल मिर्च की को यूज नहीं कर रही हूँ, अगर आप चाहें तो इसमें डाल सकते हैं। तो देखिए, मसाला भून चुकी है। दो मिनट तक मैंने इसे अच्छे से भून लिया है। अब मसाला में से खुशबू आनी भी स्टार्ट हो गई है। तो अब मैं इसमें मैगी को ऐड कर दूँगी। तो मैगी को मैंने बॉयल नहीं किया है, इसी तरह ऐड कर देती हूँ क्योंकि मुझे झटपट सी मैगी बनाने की विधि आपको बतानी है।
तो इस तरह से भी मैगी बहुत टेस्टी लगती है। अब मैं इसमें एक छोटे गिलास पानी और एक और छोटे गिलास पानी, दो गिलास पानी को ऐड कर देती हूँ छोटे गिलास से। अब इसे चलाकर इसे दो से तीन मिनट तक बॉयल होने देते हैं। अब मैं नमक को भी डाल देती हूँ ताकि मैगी जो है जल्दी से फटाक से बन जाए। अब इसे दो मिनट के लिए इसी तरह छोड़ देते हैं, इसमें बॉयल आने देते हैं। तो देखिए मैगी बन के मेरे तैयार है, दो मिनट हो चुके हैं और लच्छेदार एकदम बने हैं, ज़रा सा भी टूटा नहीं है। तो मेरे जैसे मैंने बताया उस तरीके से आप मैगी बनाएं, झटपट से बन के तैयार हो जाएंगे। अब मैं इसमें ग्रीन टचअप देने के लिए धनिया के पत्ते का यूज कर रही हूँ। तो धनिया के पत्ते डालने के बाद मैं इसे चला लेती हूँ और इसका प्लेटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने यहाँ पे टमाटो सॉस से इसकी गार्निशिंग कर दी है। तो कितनी स्वादिष्ट बनके मेरी मैगी तैयार हो गई है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.